हेलो फ्रेंड, मैं हूं amarjeet और आप लोगों का स्वागत इन सुंदर सुंदर से फूलों के साथ करती हूं अपने टैरिस गार्डन में। तो जी आज की इस वीडियो में मैं बता रही हूं कि कौन-कौन सी सब्जियां हम सर्दी में उगा सकते हैं अपने टैरिस गार्डन में, जिनको हम सर्दी भर खा सकते हैं। तो सर्दी की ये सब्जियां हैं और इनको हम आसानी से उगा सकते हैं और उगाकर अपना जो है सर्दी भर अपने टेरेस से हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये लीफी वेजिटेबल है और ये साग वर्गीय जो कई तरह के बीज मेरे पास हैं तो सारे के मैं आज बताऊंगी कौन-कौन सी सब्जियां हम उगा सकते हैं। ये सबसे पहली सब्जी है पालक, और पालक को हम बहुत आसानी से उगा सकते हैं, जल्दी से उगने वाली है। और देखिए दो चार दिन में ही कितनी ग्रीन हो गई है इस क्यारी में ये पालक, और बढ़ती जा रही है, हर रोज़ इसका पत्ता बड़ा होता जा रहा है, बहुत जल्दी हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाएगी। अगली सब्जी देखिए, ये भी पत्तेदार सब्जी है, ये है सरसों। इसका भी साग बनाया जाता है और साग के लिए ही इसका ज़्यादातर उपयोग होता है। और जो ये दाना होता है इसका फिर ऑयल भी निकाला जाता है, ये छौंक में भी डाली जाती है। और यहाँ देखिए ये सरसों इस तरीके से उगती है ग्रीन कलर की, और ये पत्ते वाली जो लाल देख रहे हो आप, ये चौलाई भाजी है, इसको भी हम उगा सकते हैं बहुत आसानी से अपने टेरेस पर। तो इस तरीके से ये ग्रीन वाली है, हमारे यहाँ ये अपने आप ही उग जाती है। ये देख रहे हो ग्रीन वाली भाजी, ये यहाँ पे अपने आप ही उग जाती है हमारे इलाके में, तो इसको भी हम साग में शामिल करते हैं। ये बरसात के मौसम में ज़्यादातर उगती है, लेकिन ये खाद से उगी है, अभी गोबर खाद डाली थी उसी से। तो अगली सब्जी देखिए, ये भी पत्तेदार सब्जी है, ये है बथुआ। कैल्शियम का भरपूर स्रोत है, ये बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है इसके अंदर। और जो हमें इसके उपयोग हैं, सब्जी में रायता डालते हैं या फिर इसके पराठे भी बनाते हैं, तो साग में भी डाला जाता है। हमारे यहाँ ज़्यादातर इसको साग में डालते हैं। अगली सब्जी देखिए है, ये भी पत्तेदार सब्जी है, ये है मेथी। मेथी को भी हम अपने गार्डन में अगर अभी शामिल कर लेंगे तो इसको भी हम सर्दी भर हार्वेस्ट कर सकते हैं। मैंने अभी उगाई नहीं है, नहीं तो फिर मैं आपको दिखा देती बथुआ और मेथी उगी हुई, क्योंकि अभी गर्मी थी तो अभी थोड़ा टाइम रुक कर ही मैं उगाऊंगी, दो चार दिन तो मेथी को उगा दूंगी। और आगे आ, आ रहा है ये धनिया, ग्रीन वाला है, देख रहे हो। ये धनिया भी हम अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं, इसको तो हम बारह महीने उगा कर खा सकते हैं। और टमाटर, मिर्च और बैंगन को तो हम हमेशा ही अपने गार्डन में रख सकते हैं। देखिए टमाटर अभी नहीं रह रहे थे, लेकिन मिर्च और बैंगन तो हमेशा रहते हैं। और अगली सब्जी है देखिए ये चने। चने का भी साग में उपयोग होता है और इसके जो दाने लगते हैं इसके ऊपर फिर चने बनते हैं, उनका भी हम सब्जी में उपयोग करते हैं। और लहसुन और प्याज तो मेडिसिनल सब्जी है ही, देखिए ये तो इसको तो हर घर में होना ही चाहिए और हर गार्डन में होना चाहिए। तो ये इस तरीके से बस इसको आसानी से हम मिट्टी में लगा देते हैं तो बहुत आसानी से ये जल्दी से उगने वाली होती है। ये भी लहसुन भी थोड़ा उग जाता है, आठ से दस दिन ही लेता है बस। और गर्मी सी है जैसे तो अब और भी जल्दी उग जाते हैं। और प्याज भी बस इतना ही, ये भी बहुत ही आसानी से उगाने वाली सब्ज़ी है। तो अगली सब्ज़ी है मूली। देखिए सलाद पत्ता भी होता है, सब्ज़ी भी बनाई जाती है और सलाद, साग में इसके पत्ते को हमारे यहाँ उपयोग किया जाता है और सलाद में इसकी फल को खाया जाता है। लाल वाली मूली है और ये सफ़ेद वाली मूली है। तो दोनों मूली को आप अभी अपने टैरिस गार्डन में उगा सकते हैं। अगली सब्ज़ी आ गई है मटर। मटर को हम हरी में हार्वेस्ट कर सकते हैं, सुखा भी सकते हैं। इस मटर को सूखे दाने हैं और चने के दाने को भिगोकर अगर उगाते हैं तो बहुत जल्दी उग जाते हैं फिर। अगली ये सब्ज़ी है, देखिए आप समझ रहे हो ये कौन सी सब्ज़ी है, ये पतली पतली सी फलियाँ हैं, ये हमारे यहाँ पे इसको सींगरे या मोंगरे बोला जाता है। ये मूली से ही बनते हैं, लेकिन इनका अलग से बीज आता है, मूंगरे जो होते हैं। तो ये इसी तरह के होते हैं, मूली जैसा टेस्ट इनका होता है और सब्ज़ी बनती है इनकी, सूखी आलू डाल के हमारे यहाँ बनाई जाती है। तो अगली सब्ज़ी है गाजर, जो मैंने अभी उगाई भी थी, आपके साथ वीडियो भी शेयर किया था। गाजर को भी हम उगा सकते हैं। कुछ सब्जियां इनमें से मैंने उगाई नहीं है अभी, क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो मैं आहिस्ता आहिस्ता उगाती जा रही हूँ हर रोज़। आज नहीं उगाऊंगी कोई भी सब्ज़ी, क्योंकि आज त्यौहार है और आप सभी को त्यौहार की बहुत बहुत बधाई हो करवा चौथ की। तो देखिए ये प्याज तो आप देखते ही हो, उगते हैं, हर रोज़ उगे हुए हैं, हो रहे हैं। और अगली सब्जी है चुकंदर, सॉरी सलाद है ये। इसको सलाद में जूस भी पिया जाता है इसका, और सलाद तो बहुत अच्छा। इसके पत्ते को हमारे यहाँ साग में यूज किया जाता है और इसको सलाद में खाया जाता है। तो अगला है शलजम। शलजम को भी हम अपने टैरिस गार्डन में उगा सकते हैं बहुत आसानी से। ये भी मूली जैसा ही होता है। और शलजम और चुकंदर इनको थोड़ा कम गहराई वाले कंटेनर में भी उगा सकते हैं। जैसे मूली हमें लंबे गहरे कंटेनर की ज़रूरत पड़ती है उगाने के लिए, तो इनको हम थोड़े कम गहराई वाले में भी उगा सकते हैं। जैसे ये गोलाई में होते हैं, लंबाई इनकी कम होती है। तो ये सारी सब्जियां हम उगा सकते हैं। इसके अलावा एक दो सब्जी और भी, जैसे गोभी है, आलू है, वो भी हम बहुत आसानी से अपने टेरेस पर उगा सकते हैं। और ये पत्तेदार सब्जियां, साग पूरी सर्दी भर खा सकते हैं अगर हम अपने टेरेस में अभी इनको शामिल कर लेंगे, अपने जो भी अब हम लगा रहे हैं अभी सब्जियां उनके बीच में। और ये फूलों सा गार्डन मेरा सुंदर से खिले हुए हैं आज फूल। और ये रहे आलू, देखिए कितने सुंदर हमारे उग गए हैं। अभी टाइम है, आप उगा सकते हो आलू भी। तो इस तरीके से आलू, मूली, शलजम, गाजर, चुकंदर और धनिया, पालक, मेथी, तो सभी को उगा सकते हो आप।